Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के नीतीश सरकार ने मूड बना लिया है। जी जी हाँ, इस समय की जो बड़ी खबर है वह है कि Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के जो तमाम राजनीतिक दल बाट जो रहे थे उनका सपना जल्द ही साकार होगा और Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार की पूरी प्रक्रिया अब शुरू होने वाली है। नमस्कार, मैं हूं प्रियदर्शन और आप देख रहे हैं News4Nation. और मंत्रिमंडल विस्तार से जुड़ी इस बड़ी खबर में यह है कि कांग्रेस की ओर से तो बाकायदा इसके लिए नाम भी दे दिया गया है। हमारे जो सूत्र हैं, सूत्रों का कहना है कि नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार जल्द ही होगा और इसके लिए पूरी की पूरी कवायद जो है वह शुरू हो चुकी है। बाकायदा कांग्रेस के Bihar प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह की ओर से इसके लिए दो नाम भी भेजे गए हैं। कहा जा रहा है कि ये दोनों नाम Tejashwi यादव को भेजे गए हैं, यानी कि राजद नेता और Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव को दो नाम कांग्रेस की ओर से दिए गए हैं। दोनों नामों पर विचार विमर्श के बाद इसे Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी दिया जाएगा और उसके बाद जो Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार के लिए लंबे समय से बाट जोहा जा रहा है उसका पटाक्षेप हो सकता है। दरअसल कांग्रेस की ओर से लंबे अरसे से इस बात की बार-बार चर्चा की जा रही है कि मंत्रिमंडल का जल्द से जल्द विस्तार होना चाहिए। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी इस बात को लेकर कहा है कि जल्द ही आपसी विचार विमर्श के बाद हम लोग मंत्रिमंडल विस्तार करेंगे। हालांकि Tejashwi यादव ने इसे लेकर के अब तक कुछ भी स्पष्ट नहीं कहा है और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अभी ऐसी तो कोई बातचीत नहीं है। लेकिन अब जो बातें सामने आ रही हैं उसके अनुसार कहा जा रहा है कि अखिलेश प्रसाद सिंह यानी कि कांग्रेस के Bihar प्रदेश अध्यक्ष ने दो नाम Tejashwi यादव को भेजे हैं। इन दोनों नामों पर दोनों की ओर से चर्चा की जाएगी। उसके बाद कुछ अन्य नाम राजद की ओर से जोड़े जाएंगे और तब जदयू, राजद, कांग्रेस तमाम दलों की ओर से किन-किन नेताओं को मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है इसके ऊपर अंतिम निर्णय होगा। दरअसल राजद की ओर से भी मंत्रिमंडल विस्तार के लिए भीतर खाने बड़े स्तर पर चर्चा है। अगर आप याद करेंगे तो अगस्त 2022 में जब Bihar में mahagathbandhan की सरकार बनी तो उसके बाद राजद कोटे से Bihar में भूमिहार कोटे से, यानी कि राजद में भूमिहार कोटे से जो मंत्री बने थे कार्तिक सिंह, उन कार्तिक मास्टर के ऊपर कई आरोप सामने आए और उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। इसी तरीके से राजद में राजपूत कोटे से जो मंत्री बने थे सुधाकर सिंह, उन्होंने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर ही निशाना साधना शुरू कर दिया और Bihar के कृषि विभाग को भ्रष्टाचार का बड़ा अड्डा बना दिया, जिसके बाद उन्होंने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया।
सुधाकर सिंह ने यहां तक कहा था कि Bihar में जो भ्रष्टाचार की स्थिति है उसमें पूरा ऊपर से नीचे तक सब लोग शामिल हैं। सुधाकर सिंह के ये बयान न तो नीतीश कुमार को अच्छे लगे, न ही उनकी पार्टी के भी कई नेताओं को। नतीजा हुआ कि एक दिन सुधाकर सिंह ने अपने मंत्री जो मंत्री पद था उससे इस्तीफा दे दिया और अब जो राजद कोटा है उसमें राजद में राजपूत और भूमिहार इन दोनों जातियों से दो जो प्रतिनिधित्व चेहरे मंत्रिमंडल में शामिल किए गए थे, दोनों का दोनों खाली है। तो लंबे अरसे से इस बात की मांग की जा रही है कि राजद से भूमिहार और राजपूत कोटे से मंत्री बनाए जाएं। वहीं कांग्रेस की ओर से भी कहा जा रहा है कि मंत्रिमंडल में हमें और बेहतर स्थान मिलना चाहिए। अखिलेश सिंह ने इसे लेकर के कई बार बातें की हैं। तो माना जा रहा है कि इसी कारण से अब अखिलेश सिंह की ओर से दो नाम भेजे गए हैं। साथ ही साथ राजद की ओर से भी कुछ नामों की चर्चा है जिन्हें राजपूत और भूमिहार कोटे के अतिरिक्त कुछ अन्य तरीके से भी शामिल किया जा सकता है। तो अब देखना होगा कि जो सूत्र हमारे बता रहे हैं कि बजट सत्र के ठीक दौरान ही मंत्रिमंडल विस्तार की प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा सकता है, तो उसमें अब नीतीश कुमार अंतिम फैसला कब लेते हैं, कब कांग्रेस के दो नाम जो सुझाए गए हैं उन दो नामों को मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। राजद कोटे से जो भूमिहार और राजपूत कोटे का मंत्रिमंडल में परिषद में खाली है उसमें इन दो जातियों को कब प्रतिनिधित्व मिलेगा या फिर इन दो जातियों के बदले किसी अन्य को मौका मिलेगा, क्या होगा, हम तमाम अपडेट्स आपको बताएंगे। मंत्रिमंडल विस्तार पर नीतीश कुमार कब इसे लेकर के अंतिम निर्णय लेते हैं उसकी भी जानकारी देंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पर।